नमस्कार, मैं Hariharan Iyer आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस इंग्लिश चैनल पर जिसका नाम है कुछ बातें कुछ किस्से। आज मैं जिस विषय पर आपसे चर्चा करना चाहता हूँ वो है, क्या मंजिल को जानना जरूरी है? पेश कर रहा हूँ कुछ रैंडम थॉट्स जो कभी लॉजिकल भी लगे और कभी इलॉजिकल भी। बस अपने मन में जो है उसे जुबां पर लाने की हिम्मत कर रहा हूँ। कई बार दोस्तों मेरे मन में ये प्रश्न उठता है कि क्या कोई मंजिल का होना जीवन में जरूरी है? आखिर हम क्या लेकर आए थे और क्या लेकर जाएँगे? जीवन की परिभाषा क्या है? क्या जीवन सफलता के लिए है या सफलता केवल एक विचार है अनेकों विचारों में? कॉरपोरेट में हमें सिखाया जाता है कि अपनी लक्ष्य की तरफ ध्यान दो, लक्ष्य को पाओगे तो सफल हो जाओगे। लेकिन कोई ऐसा इंसान भी तो होगा जो रास्ते पर यूँ ही चल पड़ा, बिना कुछ सोचे, बिना कुछ समझे, बिना कोई आशा लिए। कई बार मैं सोचता हूं, मैं वो राही तो नहीं जो करीब दस साल पहले अपने कॉरपोरेट नौकरी को छोड़कर निकल पड़ा था, बस यूँ ही जीवन को समझने के लिए, खुद को खोजने के लिए। हाँ, उस रास्ते को एक व्यवसाय का नाम जरूर दिया। आखिर कुछ कर रहा हूं ये भी तो लोगों को बताना था। पर सच पूछे तो मैं तो बस बिना किसी रुकावट के समंदर को ताकना चाह रहा था। अपनी एक छोटी सी दुनिया से निकलकर एक बड़ी दुनिया को महसूस करना चाह रहा था। हाँ, पैसे भी बनाने थे और अपनी नई यात्रा में सफल भी होना था। मेहनत करता चला गया और आज भी करता हूं, लेकिन कई बार रुककर अपने आप से वार्तालाप करना नहीं भूलता हूं। अपने प्रतिभाओं को जगाना नहीं भूलता हूं। बाथरूम में रफी और किशोर के गानों को जोर से गाना नहीं भूलता हूं। Success is a journey not a destination सुना तो था, पर अब उसे जीने की पूरी कोशिश में लग चुका था या लग चुका हूं। उसको सिर्फ एक कोटेशन नहीं, एक फिलॉसफी बनाकर जीने की कोशिश की है मैंने। पर जीवन के इस कश्मकश में और दौड़ धूप में जब इंसान थक जाता है, तब ये ख्याल तो आता ही है कि जीवन का आखिर मकसद क्या है। इस प्रश्न को भी मैंने गहराई में जाकर ढूँढने की कोशिश की है दोस्तों।
पर एक अलग विचार मैं आपके समक्ष रखना चाहता हूँ। क्या ज़रूरी है कि हर इंसान के पास लक्ष्य हो? क्या ज़रूरी है कि वो अपना लक्ष्य तय करे और फिर रास्ता चुने? हम तो उन मुसाफिरों में हैं दोस्तों, जो रास्ते पर चल पड़े और लक्ष्य को अपने पास आने देते गए। माफ करना मेरे गोल सेटिंग यारों, ना मैं जानता हूँ मेरा व्यवसाय कितना कमा लेगा पाँच सालों में, ना मुझे जानना है, क्योंकि मैं जिस रास्ते पर चल पड़ा हूँ उससे मुझे बेइंतहा मोहब्बत है। मैं तो रास्ते का दीवाना हूँ, मंजिल का नहीं। हाँ, अगर कोई मुझे अपना मंजिल समझे तो मुझे कोई एतराज नहीं। बस यारों, अपनी जिंदगी को पल पल जीते जाओ, खुश रहो और अपने आप से और दुनिया से मोहब्बत करते जाओ। दोस्तों, फिर मिलेंगे कुछ नई बातें और नए किस्सों के साथ। धन्यवाद।